यहां यह मालचा गाहुं का समसान गाट होता था, जो लोग अंग्रेजों के लिए भारत्या सेनिक लड़ते थे, उनकी याद में उसकी याद में इसको बनाया गया था। ना कि देश की सेना की लियस को, पिछले दो-तीन सालों में जो बदला हुआ है, जो बदला हुआ है, सहीदों के याद में जो पीछे नया वार मेमोरियल बनाया है, वो सही में सहीद सम्मान के लिए बना गया, सही तरीके से देश की सेना के सम्मान के लिए सरवोच इस्थान व विपक्स के पास कोई मुद्दा नहीं है। कोई करम, कोई परिश्थिती उनके साथ आज नहीं है। आज वो बेवोकूवी भरे कोश्चन दागे जा रहे हैं, जिनका कोई अर्थ नहीं है आज के माईनीदी। लेकिन सच यही है। ये लोग केवल और केवल गुम्रा करते हैं, गुम्रा करने की राणिती करते हैं, जूटी राणिती करते हैं, देश विरोधी राणिती करते हैं कितार का फैसला लिया उसके साथ है सार एक बार नाम सबसे पहले मेरा नाम संजीव लाकड़ा है कौन सी जगह से आते हैं मैं देश की राजधानी का ही नागरिक हूं लेकिन बेसिकली मैं बागपत उत्तर परदेश से देश के सबसे बड़े राज जगे पहले चंड में जहां दिल की गहराईयों से स्वागत करता हूं एक आमनागरिक होने के नाते यहां यह मालचा गाउं का समसान गाट होता था जो लोग अंग्रेजों के लिए भारतिया सेनिक लड़ते थे उनकी याद में उसकी याद में इसको बनाया गया था ना कि देश की सेना की लिए इसको लेकिन उसकी कॉंगेर सर्कारे यहां जो भी सरकारे नहीं लोगों ने गुम्राञ किया आम लोगों को यहीं लो जला दी और यहीशे सहीदों के समवान के लिए हम अब तक जानते थे लेकिन पिछले दो-तीन सालों में जो बदला हुआ है ना जो बदला हुआ है सहीदों के याद में जो पीछे नया वार मेमोरियल बनाया है वो सही में सहीद सम्मान के लिए बना गया मैं या हम सभी ने देखा हैं वहाँ आरसैनिक की सहीद हसेनी के हर एक इट पेक सहीद का नाम लिखा हुआ है और हर एक रोज सहीदों के परिवार को बुला के पूस्प गुचरपित किया जाता है सही तरीके से देश की सेना के सम्मान के लिए सर्वोच इस्थान वही है ना कि ये इंडीयागेट का पूरा मेमोरियल जो सामने बनावा दिखाई देता है इसकी विल्डिंग है वह तो फर्स्ट वल्ड बार में जो लोग सहीद होते हैं उनकी याद में भात पुराना बनावा इसका इंडियन के जो लोग सहीद हुए थे उनसे तो कोई ले ना देना नहीं है तो अगर हम इस लोग को वहां सिफ्ट कर रहे हैं तो कॉंगरेस को समस्चा क्या है वो ये पूछे जो पिछली सरकारे रही है ये लोग अंग्रेजों के जमाने से अंग्रेजी रानिती के पैरोकार होने के बाद देश की सत्ता चला रही इनका देश के इत्यास से कोई मसला नहीं है ना इनको मतलब रखता है इन चीजों से क्या प्रिश्टितिया है जो पहले सहीद हुए थे वीशुद में उनकी याद में ये चीज़े बनाई गई है उसके बाद जो सैनिक जो भार सहीद होते हैं उनका नाम यहां नहीं है केवल एक गलत संचार और बावना से केवल सलाम करते थे लगाएगी उनिस से कट्र के बाद लगाएगी उनिस सब्सक्राइब करता हूं और दिल की कहरें स्वागत करता हूं ट्विट आया और उनने काया कि ये सेना का अपमान है पुरी तरह से जो मुधि सरकार है वो सेना का अपमान कर रही है और हमारी सरकार जैसे ही वापिस आईगी फिर से यहीं लोज जलाएंगे क्या कहीं गया गलत फैसला गलत जानकारी गलत संचार देश की देश के आजादी के 75 अमरत मौसम में सही सेनिक सम्मान के लिए आज अमर जोती जवान को अंदर वार मेमोरील में शिप के गया वो बहुत सही कदम है सरकार का पुलवावा का अटेक जब हुआ था उसके बाद भी राजनीती सुरू हुई थी फिर जब बाला कोट में जाके घुसकर सेना ने मारता सबूत मांगे गए और आज भी सवाल उठा दिये गए तो इस तरीकी के राजनीती से क्या मैसिज जाता है देश में आम नागरिक को य पांस राज्यों में के जहां चुना होने वाले हैं आप देश के अब जैसे देश के परदान मंत्री ने भी ट्वीट करके जानकारी दिये हैं कि वहां सई सुभाशन जो हमारे देश के आजादी के नायक जिनकी बदोलत आज हम 75 अमरत महुसा मना रहे हैं वह आज उन्हीं क हुआ है क्या इतना वर्सों तक आखरी क्यों फैसला नहीं पाया ऐसा क्या मजबूरी रही सरकार की पिछली सरकारों में कि फैसला नहीं उठा पाए कि सईदों को इस्थान दे और जो नेता जी जैसे लोग जो जिनोंने पूरी जाधी में पूरा योगदान दिया उनको इस है जिनको लोग जानते ही नहीं नेता जी सुभाशन बोश जैसे सुर्वीरों की बदोलत आज आम खुली हवा में अभिवक्ती कि आ जा दी और सांस सब कुछ ले रहे हैं जो समय पर्ति बन था उनके याद में या उनको लेके देश के हर इसे में कहीं न कहीं कुछ न कुछ न सामने कह द bron लेकिन सच यही है यह लोग केवल और कीवल गुम्रा करते हैं गुम्रा करने की राजनिती हैं जूटी राजनी कते हैं विरोधी राजनीती करते हैं उपनी की उलकी कहीं गर इस ळानी के संदेते हैं इन लोगों का κιनारा किये जाए इन जैसे जब अभी फैसला है इस चीज़ को जादा से जादा लाइक करो ताकि देश की राजनिती और सिस्टम को एक नई अवेरेनेस मिले आज यूग में बड़ा परिवर्तन हुआ है आज वो जमाना नहीं रहा इस सोसल मीडिया या मन्ज के माध्यम से करोड़ों लोगों को संदेश पहुँचना चाहिए कि आज जो फैसला किया गया है वह वाके स्वागत योग है पुरा देश हर आदमी इसके साथ है केवाल विपक्स को चोड़के विपक्स के पास कोई मुद्दा नहीं है कोई मुद्दा कोई करम कोई प्रिश्थिति उनके साथ आज नहीं है आज वो ब इंडिया तो वियोध परदसन करने के लिए यह यहां दार 114 लगी और विरोध परदसन करने के लिए यहां जंतरमंतर जैसी जगहा है हएख़िंग मुद्यष ओंटर प्रदसन करने के लिकिन उचित जगह पर जांए ख करें उनका कहना साफ है कि जो सरकार ने भरस सरकार ने इतियासिक फैसला लिया है इसको पूरे देश में सम्मान मिलेगा और जो कर भी पक्च कोई किसी भी तरह से गुमरा करने की कोशिस कर रहा है उससे आदा कुछ फर्क पड़ेगा नहीं जनता जो समझदार है आप देखते ही हो जोनी जिन्दी धन्यवाद चहिन